नमस्कार, safety management study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के हमारे वीडियो का विषय है work at Height. आज के इस ट्रेनिंग सेशन में हम जानेंगे work at Height के बारे में। हम जानेंगे work at Height क्या है, work at Height के क्या खतरे हैं, इन खतरों से क्या हो सकता है, क्या नुकसान हो सकता है, सुरक्षा सावधानियाँ क्या लेना है जब भी हम work at Height पे कोई कार्य कर रहे हैं, किसी भी हाइट पे काम कर रहे हैं। एक वर्कर की क्या जिम्मेवारियाँ हैं जब भी वो work at Height पे काम करता है या कोई भी काम करता है, तो एक वर्कर होने के नाते या हम सभी की क्या जिम्मेवारियाँ हैं, इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे work at Height क्या है, यानी किस कार्य को, किस काम को हम work at Height बोलेंगे। तो ऐसा कोई भी काम या कार्य जो ज़मीन से 1.8 मीटर की ऊंचाई पे किया जाए वो work at Height है। यानी अगर कोई भी काम 1.8 मीटर के अबव हो रहा है उसे हम work at Height बोलेंगे। या ऐसा कोई भी ऊंचाई पे कार्य जहां से गिरने का खतरा हो उसे भी हम work at Height बोलेंगे। ओशा के अनुसार अगर कोई भी कार्य 1.8 मीटर के अबव हो रहा है, ऊंचाई पे हो रहा है, तो work at Height है। लेकिन ऐसा नहीं है कि फिक्स है, अगर ऐसा कोई भी कार्य है जहाँ से गिरने का खतरा है उसे भी हम work at Height ही कहेंगे। Work at Height के कुछ उदाहरण हैं, कुछ एग्जाम्पल है। जैसे स्काफोल्ड पे अगर हम काम कर रहे हैं, ये भी एक work at Height है। अगर हम सीजर लिफ्ट पे काम कर रहे हैं, ये भी एक work at Height है। अगर किसी हम मैन लिफ्ट पे काम कर रहे हैं, ये भी एक work at Height है। अगर बूम लिफ्ट या मैन लिफ्टर पे काम कर रहे हैं, ये भी एक work at Height है। अगर हम एक छोटे स्टूल पे काम कर रहे हैं, लैडर पे काम कर रहे हैं, अगर किसी भी ऊंचाई पे काम कर रहे हैं तो सारा work at Height है। हर एक साल कंस्ट्रक्शन फील्ड में जो भी कार्य होता है उसमें से लगभग 30% जो दुर्घटना होता है work at Height पे होता है, और ये दुर्घटना फैटल एक्सीडेंट होता है, यानी इस दुर्घटना में किसी ना किसी की मौत हो जाती है। तो इतना खतरनाक है काम करना work at Height पे, अगर सेफ्टी फॉलो ना करे तो। हम सब अपनी घरों से काफ़ी दूर जाते हैं काम करने के लिए, रोज़गार के लिए, और जो पैसे कमाते हैं उससे खुशियाँ आती हैं, और जो भी हमारे घर पे जो काम है वो सब चलता है। तो अगर हम सही से काम करेंगे, सेफ्टी फॉलो करेंगे, तो हम भी सही रह पाएंगे और जो घर के परिवार है वो भी खुशहाल रहेंगे। दुर्घटना के बाद काफ़ी नुकसान झेलना पड़ता है जिसके साथ दुर्घटना होता है या उसका जो फैमिली मेम्बर है सभी को। तो ऐसा कोई अनसेफ कार्य ना करे जिससे आपको नुकसान हो और आपके परिवार को भी नुकसान हो। सुरक्षा क्या है, सबकी जिम्मेवारी है, हमारी भी है, आपकी भी है, तो सबको ये फॉलो करना है। जो भी आपका सेफ्टी ऑफिसर होगा या इंजीनियर होगा, सुपरवाइजर होगा, डेली आपको टीवीटी में, टूल बॉक्स टॉक में बताता होगा। तो आपको ऐसा नहीं केवल सुनना, उसको फॉलो भी करना है, क्योंकि एक सेफ्टी ऑफिसर आपको केवल बताएगा, करना आप ही को है। अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हैं, उसका पालन नहीं कर रहे हैं, तो अल्टीमेट नुकसान आप ही को होगा, आपको झेलना होगा। क्योंकि एक सेफ्टी ऑफिसर आपके घर नहीं जाएगा, ना ही आपका वो दुख सुनने वाला है। जब भी आपको बताना होगा वो बताएगा, उसका काम है वही वो कर पाएगा। बाकी आपको देखना है आपको कैसे करना है और कैसे सेफ रहना है। अभी हम जानेंगे work at Height के खतरे क्या हैं, यानी जब भी हम ऊंचाई पे कार्य करते हैं तो क्या-क्या हैजर्ड्स हैं जिसका हमें सामना करना पड़ता है।
तो सबसे पहला है अधूरा वर्किंग प्लेटफॉर्म। अगर जिस प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं वो अधूरा है, सही से बना नहीं है, तो ये एक खतरा है। दूसरा है अनसर्टिफाइड वर्किंग प्लेटफॉर्म। जो भी वर्किंग प्लेटफॉर्म है अगर सर्टिफाइड नहीं है, इंस्पेक्शन नहीं हुआ है, टैग नहीं लगा है, तो ये भी एक खतरा है। प्लेटफॉर्म पे अत्यधिक भार, यानी अगर ज़्यादा हम लोड देते हैं प्लेटफॉर्म पे, ये भी एक खतरा है। सपोज़ कि अगर दो आदमी काम कर सकता है, वहाँ पे हम दस बंदे को रखें उस पर, तो ये भी एक खतरा है। नेक्स्ट है लूज मटेरियल। अगर कोई भी लूज मटेरियल है तो ये भी एक खतरा है, किसी के ऊपर गिर सकता है या किसी को ठोकर लग सकता है। अगर प्लेटफॉर्म में गैप है या होल है, ये भी एक खतरा है, क्योंकि कोई भी मटेरियल या टूल उस होल से, उस गैप से गिर सकता है। पुअर हाउस कीपिंग, अगर पुअर हाउस कीपिंग है, साफ़ सफाई नहीं है, ये भी एक खतरा है, किसी को ठोकर लग सकता है, कोई फिसल सकता है और चोट लग सकता है। अपर्याप्त रास्ता, अगर रास्ता सही नहीं है आने जाने का, ये भी एक खतरा है। फॉल प्रोटेक्शन का ना होना, अगर लाइफ लाइन नहीं है, फुल बॉडी हार्नेस नहीं है और अगर है यूज़ नहीं कर रहे हैं तो ये भी एक खतरा है। अगर जो भी सरफेस है वो स्लिपरी है, फिसलन वाला है, तो ये भी एक खतरा है। अगर जो वर्कमैन काम कर रहे हैं कॉम्पिटेंट नहीं है, अनट्रेंड है, तो ये भी एक खतरा है। अगर मौसम ख़राब है, ये भी एक खतरा है work at Height के लिए। खतरों के परिणाम, यानी जो भी work at Height पे खतरे हैं, हजार्ड्स हैं, उनके क्या परिणाम हैं, उससे क्या हो सकता है हमें, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले फॉल ऑफ पर्सन। अगर ये सारे खतरों पे हम अगर काम करेंगे तो कोई भी व्यक्ति हाइट से गिर सकता है और गिरने से फ्रैक्चर हो सकता है, यानी कोई भी हड्डी, कोई भी आपके शरीर का बोन डैमेज हो सकता है, टूट सकता है और फैटल भी हो सकता है, यानी मौत भी हो सकता है। नेक्स्ट है फॉल ऑफ मटेरियल, यानी कोई वस्तु गिर सकता है हाइट से जब भी हम हाइट पे काम कर रहे हैं, और वस्तु गिरने से किसी भी कामगार को चोट लग सकता है जो कि नीचे काम कर रहा है, या फैटल यानी मौत भी हो सकता है। नेक्स्ट है कोलैप्स ऑफ प्लेटफॉर्म। अगर प्लेटफॉर्म सही नहीं है तो प्लेटफॉर्म ढह सकता है, कोलैप्स कर सकता है और काफ़ी मात्रा में लोगों को और मटेरियल को नुकसान हो सकता है। Work at Height सुरक्षा नियम और उपाय। जब भी हम work at Height पे किसी ऊंचाई पे काम कर रहे हैं, किसी भी टेम्प्रोरी प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं, तो क्या-क्या सेफ्टी हमें फॉलो करना है, क्या-क्या उसके उपाय हैं दुर्घटना से बचने के लिए, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहला, जब भी हम कोई कार्य कर रहे हैं वर्किंग प्लेटफॉर्म पे तो सर्टिफाइड होना चाहिए, यानी किसी कॉम्पिटेंट पर्सन द्वारा, किसी भी सुपरवाइजर इंजीनियर द्वारा वो सर्टिफाइड होना चाहिए। जो भी अगर स्काफोल्ड है उस पर ग्रीन टैग लगा होना चाहिए, तब भी हमें कार्य करना है। अगर ग्रीन टैग नहीं लगा है, रेड टैग लगा है, तो उस पर हमें काम नहीं करना है। अगर कोई भी लैडर है उस पर भी टैग लगा होना चाहिए। अगर कोई भी लिफ्ट है, मैकेनिकल लिफ्ट है, उसका टीपीआई होना चाहिए, यानी थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन होना चाहिए, तब जाके हम किसी प्लेटफॉर्म पे कार्य कर सकते हैं। दूसरा है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जब भी हम हाइट पे काम कर रहे हैं, किसी प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं, तो जो फॉल प्रोटेक्शन सिस्टम है उसका इस्तेमाल करना है। जैसे कि life line, full body harness, बिना अगर इसके हम काम करते हैं तो हाइट से गिर सकते हैं। आने जाने का रास्ता में सही इस्तेमाल करना है, इसके लिए हमें लैडर का इस्तेमाल करना है और जो लैडर होगा वो 75 डिग्री पे लगा होगा और ऊपर नीचे दोनों तरफ से बंधा होगा, सिक्योर होगा, ताकि लैडर हमारा फिसले ना और जब भी हम ऊपर जा रहे हैं, नीचे आ रहे हैं तो गिरे ना।
एस डब्ल्यू एल का पालन करना है, यानी सेफ वर्किंग लोड का पालन करना है। जब भी हम किसी स्काफोल्ड पे या किसी टेम्प्रोरी वर्किंग प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं तो ये देखना है कि इस प्लेटफॉर्म का कैपेसिटी कितना है। जैसे आप फिगर में आप देख पा रहे हैं, ये टैग पे लिखा है वन ट्वेंटी के जी यानी एक सौ बीस के जी, तो दो पर्सन ही काम कर सकते हैं। अगर हम दो से ज़्यादा काम कर रहे हैं तो ये सेफ्टी नियम का उल्लंघन है। जो भी ऑथराइज पर्सन है उसी को अलाउ करना है काम के लिए। सपोज अगर आपका हाइट पास नहीं बना है, आपने हाइट का ट्रेनिंग नहीं लिया है, तो आपको हाइट पे काम नहीं करना है। अगर हम कहीं भी काम कर रहे हैं वहाँ पे गुड हाउस कीपिंग रखना है, साफ़ सफाई रखना है, ताकि कोई भी दुर्घटना ना हो सके। अगर आपको work at Height Training का pdf डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करें और डाउनलोड करें। सुरक्षा के प्रति आपकी जिम्मेवारी, यानी हमारी या आपकी क्या जिम्मेवारी है जब भी हम work at Height पे काम कर रहे हैं तो क्या-क्या देखना है ताकि कोई भी दुर्घटना ना हो। तो सबसे पहला है वर्क परमिट के बारे में पूछना है। आपका जो भी सुपरवाइजर है, इंजीनियर है, जिसके अंडर में आप काम कर रहे हैं, तो आपको एटलीस्ट एक बार पूछना है कि सर परमिट मिला है कि नहीं। हो सकता है आपको पढ़ना ना आता हो, चेक करना ना आता हो, लेकिन एक बार आप पूछेंगे तो उसे ध्यान में आएगा। किसी अगर प्लेटफॉर्म पे आप काम कर रहे हैं उस पर इंस्पेक्शन टैग देखना है कि टैग लगा है कि नहीं, टैग वैलिड है कि नहीं। अच्छी आपको हाउसकीपिंग रखना है ताकि कोई दुर्घटना ना हो। जो भी आपके पीपीज हैं जैसे safety helmet, safety shoes, safety goggles, full body harness, ear plug, ये सारी चीज़ आपको चेक करना है, सही है कि नहीं, काम कर रहा है कि नहीं। आने जाने का रास्ता आपको चेक करना है कि सही है कि नहीं। जो भी आपको इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, जो भी आपको कहा जा रहा है, उसे आपको फॉलो करना है। जितने भी सेफ्टी ट्रेनिंग्स होते हैं उसमें आपको भाग लेना है, उसे छोड़ना नहीं है। भाग लेंगे तो आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा। जो भी अनसेफ काम है उसको रिपोर्ट करना है ताकि अनसेफ काम को रोका जा सके और उसके कारण को पता लगाया जा सके। जो आपका काम है आपको वही काम करना है, जिसके लिए आप ऑथराइज, जिसके लिए आप ट्रेंड है, वही आपको काम करना है। आपको अपने परिवार और अपने लिए सुरक्षा का नियम का पालन करना है ताकि जो भी आपका फैमिली है वो भी खुशहाल रहे और आप भी सही से काम कर सके और फिट रहें।